नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube चैनल PFP में। तकरीबन दो तीन महीने पहले हमने IOLCP पे एक वीडियो बनाया था जहां डिस्कस किया था कि स्टॉक में भारी गिरावट हो सकती है और एक Stop Loss बताया। एक और वीडियो वैभव ग्लोबल और आरती ड्रग्स दोनों को एक साथ कवर किया था, वहां पर भी दोनों के Stop Loss बताए थे। अब तीनों के Stop Loss हिट हो गए हैं। IOLCP Stop Loss के बाद 8-10 परसेंट नीचे चल रहा है। वैभव ग्लोबल और आरती ड्रग्स 20-25 परसेंट Crash हो चुके हैं। तो बहुत लोगों को वीडियो से फायदा हुआ, Stop Loss पे निकल गए थे, लिमिटेड लॉस लेकर निकल गए। रिसेंटली उसी प्रकार का वीडियो हमने केमकॉन के लिए भी बनाया था। तो हमने ये चीज़ नोटिस की है कि जब भी कोई स्टॉक पॉपुलर होता है उसके बारे में सब बात करेंगे कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, तीन साल में, पाँच साल में, एक साल में करोड़पति बन जाएंगे, फलाना ढिमकाना। लेकिन जब वही स्टॉक नीचे आता है उसके बारे में कोई बात नहीं करता है और रिटेलर्स बेचारे फंस जाते हैं, वो खरीदते जाते हैं, खरीदते जाते हैं कि कंपनी अच्छी है, फिर कभी ना कभी स्टॉक बढ़ेगा, पूरा कैपिटल वहां पर फंसाते जाते हैं। लेकिन समझना चाहिए कि हर एक स्टॉक बाय ऑन डिप्स वाला नहीं होता है। कुछ स्टॉक्स में एग्जिट प्लान होना चाहिए, स्मॉल कैप्स में स्पेशली उनका नेचर अलग होता है। Buy on dips blue chip में किया जाता है और रिटेलर्स यहाँ पर फंसते जाते हैं, बाय ऑन डिप्स करते जाते हैं। तो अब मैंने सोचा कि भाई जो भी अपना लिमिटेड नॉलेज है, पहले हम भी फंस चुके हैं, लेकिन अब जो भी थोड़ा बहुत हमें समझ में आता है मैं आपको गाइड करने की कोशिश करूंगा। ऐसे स्टॉक्स कवर करूंगा जहां पर एग्जिट प्लान अभी तैयार होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है। तो आप ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताइए कि भाई ऐसे एग्जिट प्लान की तैयारी रखना चाहिए। फिर आप एग्जिट करें ना करें आपके ऊपर है, लेकिन पता होना चाहिए कि क्या एग्जिट प्लान है, कहां पर Stop Loss, किस प्रकार से हमें आगे रणनीति बनानी चाहिए। तो आज हम एक ऐसे ही शेयर के बारे में बात करने वाले हैं, ग्रैन्यूल्स इंडिया के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर भी गिरावट की पूरी तैयारी नजर आती है, स्टॉक में हमें 30 परसेंट तक गिरावट देखने को मिल सकती है। तो मेरी एनालिसिस क्या है ये मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले कंपनी के रिजल्ट्स पर एक बार नज़र डाल देते हैं। क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आए हैं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हमें 51 परसेंट गिरता हुआ नजर आया, जिसका मेन रीज़न है ऑपरेशनल परफॉर्मेंस हमें वीक होता हुआ नजर आया है। रेवेन्यू में आपको बढ़ोतरी देखने को मिली, साढ़े तीन परसेंट रेवेन्यू आपको बढ़ता हुआ नजर आया, क्योंकि न्यू जो इनके लॉन्चेस हुई हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं। एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स में इनका मार्केट शेयर बढ़ता हुआ नजर आया, लेकिन इनका एपीआई बिजनेस डिग्री हुआ है 25 परसेंट से। इनका एबिटा मार्जिन 1286 बेसिस पॉइंट से गिर गया, यानी कि 12.86 परसेंट की गिरावट आपको मार्जिन में देखने को मिली है, जो कि ऑफकोर्स बहुत बड़ी बात है। Higher employee and other expenditures की वजह से, लोअर ग्रॉस मार्जिन की वजह से आपको यहाँ पर क्लियरली नेट प्रॉफिट नीचे आता हुआ नजर आया है।
कंपनी के प्रोडक्ट वाइज रेवेन्यू ब्रेकअप के बारे में बात करें तो फिनिश डोजेज से 52.5 परसेंट का रेवेन्यू आता है, पीएफआई से 19.3 परसेंट और एपीआई से 28.9 परसेंट, तो 28 28.2 परसेंट माफ़ कीजिए, इतना बड़ा रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन एपीआई से आता है और ये सेगमेंट हमें 25 परसेंट डिग्री होता हुआ नजर आया, तो ऑफकोर्स ये पॉजिटिव बात नहीं है। लोकेशन वाइज ब्रेकअप के बारे में बात करें, 53.9 परसेंट का रेवेन्यू नॉर्थ अमेरिका से आता है, इंडिया से 14 percent, Europe 17.5 percent, Latin America 9 percent, rest of the world 5.6 percent. तो कंपनी की इंटरनेशनल रीच बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग नज़र आती है, जबकि इनका मेन फोकस हमें नॉर्थ अमेरिका में नज़र आता है। फंडामेंटल रेशियोज के बारे में बात करें, रिटर्न ऑन इक्विटी लेटेस्ट 25 परसेंट है जो कि अपने फाइव ईयर एवरेज से ऊपर है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 28 परसेंट है जो कि अपने फाइव ईयर एवरेज से ऊपर नजर आती है। तो यहाँ पर ये रेशियोज काफ़ी अच्छे नजर आते हैं। नेट प्रॉफिट मार्जिन के बारे में बात करें, लेटेस्ट 17 परसेंट है जो कि अपने फाइव ईयर एवरेज से ऊपर है। तो यहाँ पर आपको ओवरऑल नेट प्रॉफिट मार्जिन ये तो अच्छा नजर आता है, लेकिन ये पूरे फाइनेंशियल ईयर का है। फिलहाल आपको मार्जिन अच्छे नजर नहीं आते हैं, फिलहाल तो मार्जिन में गिरावट ही देखने को मिली है। जब ये फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट हो जाएगा तब यहाँ पर आपको अपडेटेड मार्जिन नजर आएंगे। डेट टू इक्विटी के बारे में बात करें तो लेटेस्ट 0.39 है जो कि ओवरऑल मैनेजेबल डेट नजर आता है। अगर ये 0.5 या 6 होता है तो थोड़ा सा अलर्ट हो जाना चाहिए। अगर ये 1 या उसके ऊपर निकल जाता है तो इन्वेस्टर्स को फिर से एक बार स्टॉक को एनालाइज करना जरूरी हो जाता है। तो debt to equity ratio five year average से नीचे नजर आता है, तो ये भी एक पॉजिटिव बात है। कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 42 परसेंट, जिसमें से तकरीबन 3 परसेंट प्लेज है। म्यूचुअल फंड के पास 2.5 परसेंट का स्टेक है। एफ आई एस ने अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट किया है, 21.18 परसेंट का स्टेक एफ आई एस के द्वारा दिखाई पड़ता है। रिटेल एंड अदर्स के बारे में बात करें, 34 परसेंट का स्टेक हमें रिटेल कैटेगरी में दिखाई पड़ता है। कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे फाइनेंशियल ट्रेंड बहुत ही स्ट्रांग नजर आता है। रेवेन्यू प्रॉफिट हमें लगातार ग्रो होते हुए नजर आए हैं, बहुत अच्छी ग्रोथ आपको पिछले कुछ सालों में देखने को मिली है। 7000 करोड़ की मार्केट कैप है, 302 का लास्ट डेट प्राइस है, 15 का पीई रेशियो नजर आता है जो कि ओवरऑल सस्ता नजर आएगा, लेकिन एपीआई बिजनेस में जनरली आपको इससे भी सस्ते पीई रेशियो नजर आएंगे। आईओएलसीपी को देख लीजिए, आरती ड्रग्स को देख लीजिए, तो ओवरऑल इसका वैल्यूएशन आपको प्रीमियम ही नजर आता है अपने सेक्टर के हिसाब से। प्री कोविड स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई 180 के आसपास चल रहा था।
उसके बाद मार्केट Crash के चलते स्टॉक में गिरावट देखने को मिली, 120 के आसपास सपोर्ट लिया। पुराने ऑल टाइम हाई को तोड़ते हुए स्टॉक में एक भारी तेजी देखने को मिली। स्टॉक हमें 400 तक जाता हुआ नजर आया। जब ये स्टॉक 400 450 तक पहुंच चुका था, इसकी पॉपुलैरिटी चरम सीमा तक पहुंच चुकी थी। उसके बाद स्टॉक ने कुछ अच्छे रिटर्न्स बनाकर नहीं दिए। उसके बाद स्टॉक हमें क्लियरली लैग करता हुआ नजर आया, स्टॉक में गिरावट देखने को मिली, स्टॉक हमें कॉन्सोलिडेट करता हुआ नजर आया। रिसेंटली स्टॉक तो हमें वीक होता हुआ नजर आया है। अगर हम मार्च अप्रैल के बारे में बात करें तो स्टॉक यहाँ पर न्यूट्रल चल रहा था, कॉन्सोलिडेट करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन रिसेंटली जो गिरावट देखने को मिल रही है उसके चलते क्लियरली हम बता सकते हैं कि स्टॉक में वीकनेस आपको बढ़ती हुई नजर आई है। मूविंग एवरेजेस को भी आप देख सकते हैं, इसका जो ट्वेंटी डेज का मूविंग एवरेज है उसने टू हंड्रेड डेज के मूविंग एवरेज को क्रॉस कर दिया है, फिफ्टी डेज के मूविंग एवरेज ने भी कर दिया है और हंड्रेड डेज भी करने ही वाला है, पूरी तैयारी यहाँ पर नजर आती है। तो क्लियरली स्टॉक बहुत ही ज़्यादा वीक हो चुका है, वीकनेस यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आती है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें, वीकली चार्ट पर भी आप देख पाएंगे इसके जो हाइज है लोअर हाइज दिखाई पड़ते हैं, जबकि इसका सपोर्ट कांस्टेंट है, तीन सौ रुपये का सपोर्ट नजर आता है। ये एक ओवरऑल पॉजिटिव बात नजर आती है। स्टॉक में जो सपोर्ट नेक्स्ट नजर आता है वो है इसका 200 वीक्स का मूविंग एवरेज, जो कि कैलकुलेट होकर आता है 230 के आसपास का लेवल। अगर सपोर्ट के बारे में बात करें, जहां पर स्टॉक ने एक्चुअली कुछ कॉन्सोलिडेट किया हो, कुछ ट्रेड किया हो, तो वो लेवल हमें दो सौ रुपये के आसपास का नजर आएगा, जहां पर स्टॉक ने थोड़ा सा टाइम स्पेंड किया था। तो जहां पर स्टॉक टाइम स्पेंड करता है वही एक एक्सपेक्टेड सपोर्ट या रेजिस्टेंस होता है। तो ये दो सौ रुपये का जोन है जो कि एक एक्सपेक्टेड सपोर्ट की तरह नजर आता है। अगर तीन सौ रुपये का लेवल टूटता है तो हमें दो सौ रुपये का लेवल इजीली एक्सपेक्ट करना चाहिए। तो यहाँ पर Stop Loss की तैयारी रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, एग्जिट प्लान होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। फिलहाल आप देख पाएंगे स्टॉक अपने तीन सौ रुपये के लेवल को सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। बहुत बार एज अ सपोर्ट ये सेम लेवल हमें देखने को मिला, तीन सौ रुपये का लेवल कई बार ऐसे सपोर्ट देखने को मिला। तकरीबन एक साल से इसी लेवल पर ये होल्ड करने की कोशिश करता हुआ नजर आता है। आप देख पाएंगे यहाँ पर सबसे पहले सपोर्ट लिया, उसके बाद स्टॉक ऊपर गया, फिर गिरावट देखने को मिली, सपोर्ट लिया ऊपर गया, सपोर्ट लिया ऊपर गया और फिलहाल फिर से स्टॉक उसी लेवल पर आ चुका है। तो ये लेवल अगर डिसाइसिवली टूटता है तो हम बता सकते हैं कि स्टॉक में आपको ईजिली गिरावट देखने को मिल सकती है। जिस प्रकार की गिरावट I O L C P, Aarti drugs, Vaibhav global में देखने को मिली, वहां पर भी एक लेवल था जो कि एक बहुत टाइम से लंबे सपोर्ट की तरह नजर आता था, वो लेवल टूट गया, उसके बाद ही गिरावट हुई है। तो ग्रैन्यूल्स में भी सिमिलर केस दिखाई पड़ता है। तो यहाँ पर Stop Loss क्या लेना चाहिए? Stop Loss हमें लेना चाहिए इस लेवल का, जो इस कैंडल का जो लो है इसके नीचे हमें Stop Loss रखना है। इसका लो कंप्लीटली 280 के आसपास है, तो हमें यहाँ पर 280 का Stop Loss रखना है। अगर बाय चांस स्टॉक में गिरावट होती है, 280 का लेवल हमें टूटता हुआ नजर आता है तो स्टॉक से एग्जिट लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। क्या कंपनी ख़राब है? ऐसा बिल्कुल नहीं कहूँगा, कंपनी एक्चुअली बहुत अच्छी है, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी नज़र आती है, लेकिन स्मॉल कैप्स का नेचर जो है बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है। अगर ये गिरावट पे उतर जाते हैं तो एक्चुअली कपड़े फट जाते हैं, यहाँ पर इतनी ज़्यादा गिरावट कई बार आपको देखने को मिल जाती है और रिटेल इन्वेस्टर की होल्डिंग कैपेसिटी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती है जितनी एक्चुअली एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर की होनी चाहिए। बाय ऑन डिप्स करते जाते हैं, यहाँ पर खरीदारी करते जाते हैं, एलोकेशन बढ़ाते जाते हैं, फिर एक पॉइंट ऑफ टाइम ऐसा इतना ज़्यादा एलोकेशन हो जाता है कि पूरे Portfolio की डिपेंडेंसी स्टॉक पर बन जाती है, जो कि हेल्दी Portfolio की निशानी नहीं है। तो यहाँ पर Stop Loss के साथ आप काम करने के बारे में सोच सकते हैं। बाकी लास्ट डिसीजन तो हमेशा आपका ही रहने वाला है, कंपनी अच्छी है उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन जो लेवल्स हमें दिखाई पड़ते हैं वो क्लियरली बता रहे हैं कि अगर 300 का लेवल ये जो सस्टेनेबली डिसाइसिवली टूट जाता है, यहाँ पर 280 का Stop Loss लेकर अगर हम निकल जाते हैं तो वो बेहतर है, क्योंकि उसके बाद कौन से लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, तो सीधा हमें 200 220 के लेवल्स भी दिखाई पड़ सकते हैं, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा नीचे है, जो कि एक इन्वेस्टर को पैनिक करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ईजी भी हो जाते हैं। At one point of time Granules बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर स्टॉक था, बहुत लोग इसे कवर करते थे, यहाँ पर खरीदारी की राय देते थे, तो बहुत लोगों के Portfolio में ग्रैन्यूल्स आपको दिखाई पड़ेगा। तो हो सके उतना इस वीडियो को शेयर कीजिए। ज़रूरी नहीं है कि आप 280 का Stop Loss ले, जो भी आपको करना है आप कर सकते हैं, लेकिन एक एग्जिट प्लान आपको मिल जाए कि अगर आपको यहाँ पर ज़्यादा कंटिन्यू नहीं करना है तो क्या होना चाहिए एग्जिट प्लान, ये आपको इस वीडियो से पता चल जाएगा। Thank you, stay happy, happy investing.